हेलो दोस्तों, वेलकम टो मैं चैनल सहीताईन टैपल्स तो हम जो चर्चा करने वाले हैं, आज का हमारा जो कार्ड है, तो आप ती यो बैंट से अच्छे से दिखाओ तो ये जो है, बैंट से हमारी creativity और work related होता है बैंट तो तीन का जो नमबर है वो टैरो कार्ड में हमेशा डिनोट करता है togetherness, group, three number denotes है group यसे दो होता है partnership का दो लोग के वीश में और तीन होता है तो ये जब भी कार्ड आता है तो working as a team, तो अगर आप as a team work करोगे तो success is on the way, shared ideas हो, shared creativity हो, तो आपकी जीत होगी होगी, मतलब आपको जो भी काम करना है, वो आप मिल जूर के करोगे, तो अच्छा रहेगा, यह दिखाता है कि आपका commitment और आपका confidence भी payoff, अगर यह card आजाता है, तो your commitment, अथा it is a yes card, it is showing कि भी आपने तो मेनत करी है, commitment के साथ वो कर रहा है, वो आपका progress smooth होगा, आपके expansion होगी, आपके पस options भी है, कि आपके तीन options भी जिखाता है, कि आपके बस बहुत सारे options हैं, और इसे आप चूज कर सकते हो, अगर यह उल्ता आजाता है, तो यह दिखाता है, delay, delay of everything, disagreement, जैसे तीन चार लोग हैं, तो उनके बीच में disagreement होगा, आपस में लराई लरा करेंगे, और किसी एक particular उस पे आप नहीं पहुँच पा होगे, है ना, किसी एक उस पे नहीं पहुँच पा होगे, decision making नहीं हो पाएगे, उलज के नहीं जाओगे, है ना, lack of cooperation from others, तो दूसरे आपके साथ cooperate नहीं करेंगे, दूसरे का जो behavior है, वो आपकी growth को hamper करेंगे, आपकी team ठीक से काम नहीं करी है, आपको तंग करी है team, disagreement, altercations, अगर ये future में आता है, तो ये दिखाते है कि भी, you should have hope, अच्छा hope है जाने का, तो ये three of vands का card है, तो three of vands जहीं denote करता है, दोस्तों, अगर आपको cursal tarot card reading करवानी है, तो मेरे number 98111 42249 पे call करें, जेनरल हम लोग बता रहे हैं, पर हर बार जो है meaning change होना था, depending on the question, तो इसको आप एक generalize मानो, और आप call करते रहो, keep in touch, thank you, bye bye.